बिहार सरकार द्वारा जो Graduation pass करने पर mukhyamantri kanya utthan yojana के तहत जो पचास हज़ार स्कॉलरशिप दिया जाता है, जो भी स्टूडेंट इस योजना के लाभ लेने के लिए ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं, उन सभी स्टूडेंटों के लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि आज किस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ कि आप लोगों को ऑनलाइन आवेदन फिर से कब से स्टार्ट किया जाएगा। साथ में आज की इस वीडियो के माध्यम से यह भी बताने वाला हूँ कि जिन भी स्टूडेंट का Student List में नाम नहीं आया था, साथ में अपने यूनिवर्सिटी या कॉलेज में डॉक्यूमेंट जमा किए थे, उन सभी स्टूडेंट को अभी तक Student List में नाम क्यों नहीं आया, साथ में अगर क्यों नहीं आया है तो आप लोगों को अब कब तक आएगा, तो सारी इन्फॉर्मेशन के साथ आज की इस वीडियो के माध्यम से स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। साथ में बहुत यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट को कोई भी ऑफलाइन डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता नहीं था, तो वो भी आज की इस वीडियो के माध्यम से स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। इसलिए आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप करके देखिए, जिससे कि आप लोगों को सारी इन्फॉर्मेशन मिल सके। साथ में अगर आप लोग पहली बार चैनल पर देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए। साथ में मेरे टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सअप ग्रुप भी जाकर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि जो भी अपडेट आता है तो सबसे पहले वहाँ पर भी शेयर कर दिया जाता है। बहुत स्टूडेंट का कमेंट रहता है कि आपसे कॉन्टैक्ट कैसे करें, तो कॉन्टैक्ट किस प्रकार करना है आगे इस वीडियो के माध्यम से वो भी जानकारी मिल जाएगा। उससे पहले मैं आप लोगों के लिए कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट बता दूं। उसके बाद ये भी बताने वाला हूं कि आप लोगों को ऑनलाइन आवेदन कब से स्टार्ट किया जाएगा, साथ में आप लोगों के लिए पोर्टल कब से खोला जाएगा, साथ में आप लोगों को अगर अभी तक Student List में नाम नहीं आया है तो आप लोगों को Student List में नाम कब तक आप लोगों को दिखाई देने लगेगा, तो सारी इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूँ। इसलिए आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप करके देखिए। तो सबसे पहले यहाँ देख लीजिए Graduation Scholarship के रिगार्डिंग जो स्नातक का ऑफिशियल वेबसाइट बनाया गया उसके स्नातक के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ गया हूँ। आने के बाद देख लीजिए इसका यूनिवर्सिटी ओपन कर चुका हूँ। अब यहाँ पर सबसे पहले बताने वाला हूँ कि कौन सा यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट को ऑफलाइन डॉक्यूमेंट जमा करना था। अगर आप लोग कौन सा यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट है तो आप लोगों को कोई भी डॉक्यूमेंट जमा नहीं करना था। तो आज की इस वीडियो के माध्यम से सारी डाउट क्लियर करने वाला हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए आर्यभट्ट नॉलेज यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट को कोई भी डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता नहीं था। वहीं देख लीजिए बी एन मंडल यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट को कोई भी डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता नहीं था। तो आप लोगों को नहीं डॉक्यूमेंट जमा किए फिर भी आप लोगों को फिर भी आप लोगों को Student List में नाम ऐड कर दिया जाएगा, जो कि आप लोगों को पोर्टल खोला जाएगा तब आप लोगों के Student List में नाम दिखाई देगा। उसके बाद देख लीजिए नंबर तीन में आप लोगों को बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी का ऑल स्टूडेंट को ऑफलाइन डॉक्यूमेंट अपने कॉलेज या यूनिवर्सिटी में जाकर जमा करना था। वहीं देख लीजिए उसके बाद बिहार एनिमल साइंस यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट को कोई भी डॉक्यूमेंट जमा नहीं करना था। वहीं देख लीजिए बिहार इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी पटना के स्टूडेंट को भी कोई डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता नहीं था। उसके बाद देख लीजिए यहाँ पर बिहार कृषि विश्वविद्यालय शिवहर भागलपुर के स्टूडेंट को कोई भी डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता नहीं था। उसके बाद देख लीजिए चाणक्य नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी को कोई भी डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता नहीं था। उसके बाद देख लीजिए Indian Institute of Information and Technology Bhagalpur के स्टूडेंट को कोई भी डॉक्यूमेंट जमा नहीं करना था। उसके बाद देख लीजिए यहाँ पर आप लोगों को दिया गया Indian Institute of Technology Patna के स्टूडेंट को भी कोई डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता नहीं था। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए Indira Gandhi Institute of Medical Science पटना के स्टूडेंट को भी कोई डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता नहीं था। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए आप लोगों को ग्यारह नंबर में Indira Gandhi open national university Patna के स्टूडेंट को भी कोई भी डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता नहीं था। उसके बाद देख लीजिए I R I M E E Jamalpur के स्टूडेंट को भी कोई डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता नहीं था। उसके बाद देख लीजिए यहाँ पर आप लोगों को तेरह नंबर में जयप्रकाश यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट को अगर आप लोगों का लिस्ट में नाम नहीं था तो आप लोगों को ऑफलाइन डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता था। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए कामेश्वर सिंह दरभंगा संस्कृत विश्वविद्यालय दरभंगा के स्टूडेंट को भी ऑफलाइन डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता था। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए Lalit Narayan Mishra institute of economics development and social change के स्टूडेंट को भी डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता नहीं था। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए आप लोगों को ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी दरभंगा के स्टूडेंट को अगर आप लोगों को बीस से तेईस है, अठारह से इक्कीस है, उन्नीस से बाईस है तो आप लोगों को ऑफलाइन डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता था अगर आप लोगों के लिस्ट में नाम नहीं था तो। उसके बाद देख लीजिए यहाँ पर मगध यूनिवर्सिटी अठारह से इक्कीस के सेशन के स्टूडेंट को कोई भी डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता नहीं। साथ में अगर आप लोगों को उन्नीस से बाईस के सेशन है तो आप लोगों को अभी ऑनलाइन आवेदन नहीं स्टार्ट लिया जाएगा, तो आप लोगों को घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए Mahatma Gandhi central institute of Motihari के स्टूडेंट को कोई भी डॉक्यूमेंट जमा नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए मौलाना मुजरल हक अरबी एंड फारसी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट को कोई भी डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता नहीं था। उसी प्रकार यहाँ पर देख लीजिए मुंगेर यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट को अगर आप लोगों के लिस्ट में नाम था तो अच्छी बात है, अगर नहीं था तो आप लोगों को ऑफलाइन डॉक्यूमेंट जमा करना था। उसके बाद देख लीजिए नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी में भी कोई डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता नहीं था। उसके बाद देख लीजिए national institute of technology Patna के स्टूडेंट को भी कोई भी डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता नहीं था। उसके बाद देख लीजिए पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी में आप लोगों को ऑफलाइन डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता था। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए पटना यूनिवर्सिटी में भी कोई भी डॉक्यूमेंट जमा नहीं करना था। उसके बाद देख लीजिए यहाँ पर पूर्णिया यूनिवर्सिटी में आप लोगों को ऑफलाइन डॉक्यूमेंट जमा करना था। उसके बाद देख लीजिए राजेंद्र एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी पूसा समस्तीपुर में भी कोई डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता नहीं था। उसके बाद देख लीजिए south Bihar central university Gaya के स्टूडेंट को भी कोई भी डॉक्यूमेंट जमा नहीं करना था। उसके बाद देख लीजिए तिलक मांझी यूनिवर्सिटी भागलपुर के स्टूडेंट को भी आप लोगों को ऑफलाइन डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता था। उसके बाद देख लीजिए वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी आरा के स्टूडेंट को भी ऑफलाइन डॉक्यूमेंट जमा करने की आवश्यकता था। तो मैं यहाँ पर क्लियर करके बता दिया हूँ कि कौन सा यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट को जमा करना था, कौन सा यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट को जमा नहीं करना था। तो मैं आप लोगों को सारी इन्फॉर्मेशन बता दी हूँ। अब आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप लोगों को अगर अपने अपने यूनिवर्सिटी या कॉलेज में डॉक्यूमेंट जमा कर दिए हैं तो आप लोगों को Student List में नाम कब तक आएगा और आप लोगों का ऑनलाइन आवेदन कब से स्टार्ट किया जाएगा। उससे पहले बहुत स्टूडेंट का कमेंट रहता है कि आपसे कांटेक्ट कैसे करें, तो कांटेक्ट हमें इंस्टाग्राम के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं, उसका लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, नहीं तो कमेंट बॉक्स में सबसे ऊपर पिन करके आप लोगों को इंस्टाग्राम का लिंक मिलेगा। तो सबसे पहले आप लोगों को इंस्टाग्राम पर जाना है और सबसे पहले आप लोगों को Follow कर लेना है, उसके बाद मैसेज करना है, उसके बाद आसानी से हमसे बात हो जाएगा। अब आप लोगों को बताने वाला हूँ कि इसका ऑनलाइन आवेदन कब से स्टार्ट किया जाएगा, साथ में पोर्टल कब से खोला जाएगा, साथ में इसका लिस्ट में नाम स्टूडेंट का कब से दिखाई देगा। तो मैं आप लोगों को जानकारी के लिए बता दूं, जहां से शिक्षा विभाग के मुताबिक आप लोगों को फरवरी के लास्ट तक आप लोगों को Student List में नाम आप लोगों को शो करने लगेगा और आप लोगों को इसके लिए पोर्टल जो है फरवरी मंथ के लास्ट तक लगभग आप लोगों को 90% चांस है कि खोल दिया जाएगा। 100% फिर भी चांस नहीं, लेकिन 90% चांस है कि आप लोगों को फरवरी के लास्ट तक आप लोगों के लिए पोर्टल खोल दिया जाएगा।
उसके बाद फरवरी के बाद जैसे पोर्टल खोला जाएगा तो सबसे पहले Student List में सारे स्टूडेंट का लिस्ट में नाम दिखाई देगा। उसके कुछ दिन बाद यानी एक से दो सप्ताह के बाद आप लोगों को जो है Student List में नाम आने के बाद जो है आप लोगों को ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट किया जाएगा। उसके बाद सभी स्टूडेंट को क्या करना है तो सबसे पहले ऑनलाइन आवेदन करना है। ऑनलाइन आवेदन करने के बाद आप लोगों को फॉर्म को वेरिफिकेशन किया जाता है। उसके बाद यूजर आईडी पासवर्ड मिलेगा। यूजर आईडी पासवर्ड मिलने के बाद आप लोगों को फॉर्म को Finalize करना पड़ता है खुद से। Finalize करने के बाद आप लोगों को बैंक अकाउंट में रुपया भेज दिया जाता है। तो आप लोगों को मैं सारी जानकारी इस चैनल के द्वारा दूंगा, इसलिए आप लोग अगर पहली बार इस चैनल पर देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए। साथ में मेरा टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सअप ग्रुप भी जाकर ज्वाइन कर लीजिए। साथ में मेरा इंस्टाग्राम को भी जाकर Follow कर लीजिए। मैं आप लोगों को सारी इन्फॉर्मेशन बता दिया हूँ। तो अब आप लोगों को घबराने की आवश्यकता नहीं और आप लोगों को फरवरी का लास्ट का इंतजार करना है। उससे पहले आप लोगों को कमेंट एंड मैसेज नहीं करना है कि फिर से ऑनलाइन आवेदन कब से स्टार्ट किया जाएगा। सभी स्टूडेंट को बैंक अकाउंट में रुपया ट्रांसफर किया जाएगा और हर स्टूडेंट को ऑनलाइन आवेदन होगा, तो आप लोगों को टेंशन लेने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो मैं आप लोगों को सारी इन्फॉर्मेशन बता दूँ। इसके बावजूद अगर कोई डाउट है, प्रॉब्लम है तो इस वीडियो को कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।